हेलो दोस्तों, क्या आपको पता है कि छिपकली दीवार पर कैसे रुकी रहती है? और क्या आपको पता है कि छिपकली की एक ऐसी प्रजाति है जो किसी भी इंसान को आसानी से मार सकती है? और क्या आपको पता है कि भारत में छिपकली को कितने अलग अलग नामों से जाना जाता है? अगर नहीं तो आज हम जानेंगे छिपकली से जुड़ी कुछ इंटरेस्टिंग बातें जो शायद ही आप लोगों को पता होगी। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि छिपकली दीवारों और छतों पर आसानी से चल पाती है और कई बार दौड़ने भी लगती है। आज आपको बताते हैं छिपकली का दीवार पर ऐसे चिपके रहने का रहस्य। कुछ वक्त पहले तक इसका कारण छिपकली के पंजों और दीवार के बीच वैक्यूम बनना माना जाता था, लेकिन असल में इसका कारण छिपकली के पैरों की संरचना में छुपा है। छिपकली के पैरों में बहुत सारे सूक्ष्म रेशे होते हैं जिन्हें सीटे कहते हैं। हर सीटों में सैकड़ों और बहुत सूक्ष्म रोम होते हैं जो स्पैचुअल कहलाते हैं। जब ये स्पैचुअल दीवार के संपर्क में आते हैं तो वंडर वॉल्स बल उत्पन्न होता है और इसी बल के कारण छिपकली दीवार पर आसानी से चिपकी रह पाती है। छिपकली एक ऐसा जीव है जो सांप से समानता रखता है, क्योंकि ये दोनों ही जीव एक ही पूर्वज के वंशज हैं। दुनिया में छिपकली की 50 जातियां और 300 उपजातियां पाई जाती हैं। ये अंटार्कटिका को छोड़कर दुनिया के हर कोने में पाई जाती हैं। अंटार्कटिका के ठंडे तापमान में अनुकूलित नहीं हो पाने के कारण छिपकली की प्रजाति वहां नहीं पाई जाती है। छिपकली की पूंछ को छूते ही वह छिपकली के शरीर से अलग हो जाती है और कुछ समय बाद वापस आ भी जाती है। छिपकली अपनी स्किन को बदलती रहती है और आपको ये जानकर हैरानी होगी कि अपनी उतारी हुई पुरानी स्किन को छिपकली खा भी जाती है। संसार की 3/4 छिपकलियां निशाचर टाइप की होती हैं और ज़्यादातर छिपकलियां मांसाहारी होती हैं जो शलभ, झिंगुर, कीट पतंगों को खाती हैं। इसके अलावा छिपकली अपनी जीभ से चावल और शक्कर भी खा लेती हैं और इसी जीभ से पानी भी पी लेती हैं। छिपकली एक बार में पर्याप्त पानी पी लेती हैं और लंबे समय तक बिना कुछ खाए रह भी लेती हैं। जब कोई शिकारी छिपकली पर हमला बोलने आता है तो उसे अपने मुंह से पकड़कर दीवार पर पटक पटक कर शांत करना छिपकली को अच्छे से आता है। आपको जानकर हैरानी होगी कि दुनिया में सबसे ज़्यादा प्रजाति छिपकलियों में होती है। कोमोडो ड्रैगन जो करीब 10 फीट लंबी और करीब 140 किलोग्राम भारी होती है, जो इंडोनेशिया द्वीप पे पाई जाती है। अगर कोई इंसान इसके संपर्क में आता है तो उसकी मौत के कारण ये छिपकली बन सकती है, क्योंकि ये छिपकली अक्सर घात लगाकर वार करती हैं। छिपकली की कुछ ऐसी प्रजाति होती हैं जो गिरगिट की तरह रंग बदलने में माहिर होती हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि छिपकली की नाक उसकी जीभ में होती है और इसलिए किसी भी चीज़ को सूंघने के लिए अपनी जीभ को बाहर निकालती रहती है। भारत में छिपकली को अलग अलग भाषा में अलग अलग नामों से जाना जाता है। मराठी में पाल, तमिल में पल्ली, मलयालम में गवली, गुजराती में गरोड़ी बंगाली में टिकटिकी, कन्नड़ में हल्ली तथा उड़िया भाषा में झीटी पिटी कहते हैं। अंग्रेजी में इसे कॉमन हाउस गेको या हाउस लिजार्ड कहा जाता है। अक्सर लोगों के मन में छिपकली को लेकर एक वहम और संशय बना रहता है। यदि छिपकली खाने के सामान में गिर जाए तो क्या वह सामान छिपकली के कारण जहरीला हो जाता है? आपको डरने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। घरेलू छिपकली जहरीली नहीं होती है। इसकी त्वचा में भी किसी प्रकार का कोई जहर नहीं होता है। दरअसल इसके शरीर पर कई प्रकार के पैथोजेंस यानी बीमारी फैलाने वाले बैक्टीरिया, जीवाणु, वायरस आदि होते हैं। क्योंकि यह ऐसी जगह घूमती रहती है जहाँ धूल, मिट्टी, गंदगी बहुत होती है। वहाँ से कीटाणु इसके शरीर पर चिपक जाते हैं। यदि छिपकली खाने में गिरती है तो इन कीटाणु के कारण खाना संक्रमित हो जाता है, जिससे खाने पर बीमारी हो जाते हैं। जिस प्रकार मक्खी हमें बीमार कर सकती है, उसी प्रकार छिपकली भी कर सकती है, लेकिन यह किसी प्रकार के जहर का परिणाम नहीं है। दोस्तों, आशा करता हूँ आपको यह जानकारी पसंद आई होगी और यह जानकारी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।